हेलो दोस्तों, RKMixEntertainment चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज खेले गए india vs England के बीच में थर्ड टेस्ट मैच का सेकंड दिन था और आज इंडिया ने एक इतिहास रच दिया, क्योंकि इंडिया ने केवल दूसरे दिन का मैच भी खत्म होने से पहले ही ये मैच आराम से 10 विकेटों से अपने नाम कर लिया। दोस्तों दोस्तों अब मैं बताता हूं आपको आज के पूरे मैच में क्या-क्या हुआ। दोस्तों, कल पहले दिन का मैच खत्म होने तक इंग्लैंड की टीम 112 रनों पर ऑल आउट हो गई थी और इंडिया की टीम 3 विकेट खोकर 99 रनों पर खेल रही थी। इंडिया की टीम इंग्लैंड की टीम से 13 रनों से पीछे चल रही थी। दोस्तों, उसके बाद आज सेकंड जो दिन था उसमें इंडिया की टीम ने जब खेलना स्टार्ट किया तो इंडिया की टीम भी काफ़ी बेकार खेली, क्योंकि इंडिया की एक के बाद एक विकेट गिरते रहे और इंडिया की टीम महज 145 रनों पर ऑल आउट हो गई। इंडिया की तरफ से इंडिया का कल 3 विकेट गिरे थे, आज जो चौथा विकेट गिरा वो था रहाणे के रूप में, जो कि 114 रन पर गिरा। रहाणे आउट होने से पहले 25 गेंदों पर 7 रन बनाए एक चौके की मदद से और इनका विकेट जैक लीच ने लिया। उसके बाद इंडिया का पांचवा विकेट इंडिया के कुल स्कोर 115 रन पर गिरा, जो कि रोहित शर्मा के रूप में था। रोहित शर्मा काफ़ी अच्छा खेले, उन्होंने 96 गेंदों पर 66 रन बनाए 11 चौकों की मदद से। दोस्तों, उसके बाद इंडिया का छठा विकेट इंडिया के कुल स्कोर 117 रन पर गिरा, जो कि पंत के रूप में था। पंत ने 8 गेंदों पर 1 रन बनाया। उसके बाद इंडिया का सातवां विकेट इंडिया के कुल स्कोर 125 रन पर गिरा, जो कि वाशिंगटन सुंदर के रूप में था। वाशिंगटन सुंदर ने 12 गेंदों खेली और बिना कोई रन बनाकर बोल्ड आउट हो गए। उसके बाद इंडिया का आठवां विकेट इंडिया के कुल स्कोर 125 रन पर गिरा, जो कि अक्षर पटेल के रूप में था। अक्षर पटेल ने आउट होने से पहले 2 गेंदों पर 0 रन बनाए। उसके बाद इंडिया का नौवां विकेट इंडिया के कुल स्कोर 134 रन पर था, जो कि अश्विन के रूप में था। अश्विन ने आउट होने से पहले दोस्तों थोड़ा संघर्ष जरूर किया, लेकिन ज़्यादा नहीं बनाए रन। उन्होंने 32 गेंदों पर 17 रन बनाए 3 चौकों की मदद से। उसके बाद इंडिया का 10वां और लास्ट विकेट बुमराह के रूप में गिरा, जो कि इंडिया के कुल स्कोर 145 रन पर था। इन बुमराह ने आउट होने से पहले 12 गेंदों पर 1 रन बनाया और वो रूट की गेंद पर एल बी डब्ल्यू आउट हुए। इंडिया की तरफ से ईशांत शर्मा लास्ट तक नोट आउट रहे, उन्होंने 20 गेंदों पर 10 रन बनाए एक छक्के की मदद से। इस प्रकार इंडिया की टीम ने 53.2 ओवर में 10 विकेट खोकर 145 रन बनाए, मतलब 145 रनों पर ऑल आउट हो गई। दोस्तों, आज इंग्लैंड की बॉलिंग में काफ़ी अच्छा खेली उन्होंने, काफ़ी अच्छी गेंदबाजी कराई उन्होंने। इंडिया जो ऐसा लग रहा था शायद अच्छी लीड हासिल करेगी, लेकिन उन्होंने जल्दी ही इंडिया को ऑल आउट कर दिया।
इंग्लैंड की तरफ से जेम्स एंडरसन ने तेरह ओवर में आठ मेडन देते हुए बीस रन दिए और जीरो विकेट। ब्रॉड ने छः ओवर में एक मेडन देते हुए सोलह रन दिए, जीरो विकेट। जोफ्रा आर्चर ने पाँच ओवर में दो मेडन देते हुए चौबीस रन दिए और एक विकेट। जैक लीच ने बीस ओवर में दो मेडन देते हुए चौवन रन दिए और चार विकेट। स्टोक्स ने तीन ओवर में उन्नीस रन देकर जीरो विकेट और रूट ने छः पॉइंट दो ओवर में तीन मेडन देते हुए आठ रन दिए और पाँच विकेट लिए। इस प्रकार इंडिया की टीम ने जो लीड बनाई थी वो थी तैंतीस रनों की इंग्लैंड के ऊपर। दोस्तों, ऐसा लग रहा था शायद इंग्लैंड की टीम इस मैच में वापसी कर ले, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, क्योंकि इंग्लैंड की टीम जब दूसरी इनिंग्स में खेलने उतरी तो उनकी शुरुआत पहली इनिंग्स से भी काफ़ी बेकार रही। वो आज केवल इक्यासी रनों पर ऑल आउट हो गई। उन्होंने केवल 30.4 ओवर ही खेल पाई इंग्लैंड की टीम और इंडिया के केवल तीन गेंदबाजों ने ही बॉलिंग कराई। दोस्तों, आज इंग्लैंड की जब सेकंड इनिंग्स में वो पिच पर खेलने उतरे तो इंग्लैंड के पहले जो दो विकेट थे केवल जीरो रन पर गिर गए, जो कि पहली गेंद पर और तीसरी गेंद पर था। इंग्लैंड का पहला विकेट जीरो रन पर गिरा, जो कि जैक क्राउले के रूप में था। जैक क्राउले ने आउट होने से पहले एक गेंद पर जीरो रन बनाए, अक्षर की गेंद पर ऑल आउट हुए, बोल्ड हुए। उसके बाद इंग्लैंड का दूसरा विकेट जीरो रन पर ही गिरा, जो कि बेयरस्टो के रूप में था। बेयरस्टो ने आउट होने से पहले दो गेंदें खेली और बिना कोई रन बनाए पवेलियन लौट गए, अक्षर की गेंद पर ही। उसके बाद इंग्लैंड का तीसरा विकेट इंग्लैंड के कुल स्कोर उन्नीस रन पर गिरा, जो कि डी सिबले के रूप में था। डी सिबले ने आउट होने से पहले पच्चीस गेंदों पर सात रन बनाए और बिना कोई चौके छक्के के वो पवेलियन लौट गए। उसके बाद इंग्लैंड का चौथा विकेट इंग्लैंड के कुल स्कोर पचास रन पर गिरा, जो कि स्टोक्स के रूप में था। स्टोक्स ने आउट होने से पहले थोड़ी अच्छी पारी जरूर खेली, लेकिन वो भी ज़्यादा लंबे स्कोर तक इंग्लैंड को नहीं पहुंचा पाए। स्टोक्स ने चौंतीस गेंदों पर पच्चीस रन बनाए तीन चौकों की मदद से और इनका विकेट अश्विन ने लिया। उसके बाद दोस्तों इंग्लैंड का जो पांचवा विकेट था वो इंग्लैंड के कुल स्कोर छप्पन रन पर गिरा, जो कि रूट के रूप में था। रूट ने आउट होने से पहले पैंतालीस गेंदों पर उन्नीस रन बनाए बिना कोई चौके और छक्के के और इनका विकेट अक्षर ने लिया। इसके बाद इंग्लैंड का छठा विकेट इंग्लैंड के कुल स्कोर छियासठ रन पर गिरा, जो कि ओली पोप के रूप में था। ओली पोप ने आउट होने से पहले पंद्रह गेंदों पर बारह रन बनाए दो चौकों की मदद से और इन्हें अश्विन ने बोल्ड किया। दोस्तों, इंग्लैंड की टीम केवल छप्पन गेंदों पर छप्पन रनों पर आधी पवेलियन लौट चुकी थी। इंग्लैंड का सातवां विकेट इंग्लैंड के कुल स्कोर अड़सठ रन पर गिरा, जो कि जोफ्रा आर्चर के रूप में था। जोफ्रा आर्चर ने आउट होने से पहले दो गेंदों पर जीरो रन बनाए और इनका विकेट अश्विन ने लिया। उसके बाद दोस्तों इंग्लैंड का जो आठवां विकेट था वो इंग्लैंड के कुल स्कोर अस्सी रन पर गिरा, जो कि फॉक्स के रूप में था। फॉक्स ने दोस्तों आउट होने से पहले अट्ठाईस गेंदों पर आठ रन बनाए।
बिना कोई चौके छक्के के और इनका विकेट अक्षर ने लिया। उसके बाद इंग्लैंड का नौवां विकेट इंग्लैंड के कुल स्कोर 80 रन पर ही गिरा, जो कि जैक लीच के रूप में था। जैक लीच ने आउट होने से पहले 22 गेंदों पर 9 रन बनाए एक छक्के की मदद से। इसके बाद इंग्लैंड का दसवां और लास्ट विकेट इंग्लैंड के कुल स्कोर इक्यासी रन पर गिरा, जो कि जेम्स एंडरसन के रूप में था। जेम्स एंडरसन ने आउट होने से पहले तीन गेंदों पर जीरो रन बनाए और कोई चौका छक्का नहीं और उनका विकेट वाशिंगटन सुंदर ने लिया। इंग्लैंड की तरफ से ब्रॉड सात गेंदों पर एक रन बनाकर लास्ट तक नॉट आउट रहे। दोस्तों, इस प्रकार इंग्लैंड की टीम केवल 30.4 ओवर में इक्यासी रनों पर ऑल आउट हो गई और उन्होंने इंडिया के सामने जीत के लिए उनचास रनों का टारगेट रखा। दोस्तों, आज इंडिया की बॉलिंग कल के मुकाबले भी काफ़ी अच्छी रही। दोस्तों, इंडिया की तरफ से अक्षर पटेल ने 15 ओवर में 32 रन देते हुए पांच विकेट लिए। अश्विन ने 15 ओवर में तीन मेडन देते हुए 48 रन दिए और चार विकेट, और वाशिंगटन सुंदर ने केवल चार गेंदें डाली और ए, एक रन दिया और एक विकेट लिया। इस प्रकार इंग्लैंड ने इंडिया के सामने सेकंड इनिंग्स में जीतने के लिए केवल उनचास रनों का टारगेट रखा, जो कि बहुत ही इजी टारगेट था और हुआ भी कुछ ऐसा ही। इंडिया की टीम जब सेकंड इनिंग्स में उनचास रनों का टारगेट लेकर पिच पर उतरी तो इंडिया ने बिना कोई विकेट गंवाए ये मैच आराम से दस विकेटों से अपने नाम कर लिया। इंडिया की तरफ से सेकंड इनिंग्स में रोहित शर्मा 25 गेंदों पर 25 रन बनाकर लास्ट तक नॉट आउट रहे। उन्होंने अपनी पारी में तीन चौके और एक छक्का लगाया। और शुभमन गिल 21 गेंदों पर 15 रन बनाकर लास्ट तक नॉट आउट रहे। उन्होंने अपनी पारी में एक चौका और एक छक्का लगाया। इस प्रकार इंग्लैंड इंडिया की टीम ने 7.4 ओवर में उनचास रन बना लिए बिना कोई विकेट खोए और ये जो मैच था 10 विकेटों से अपने नाम कर लिया। और दोस्तों, इस सीरीज में दो एक से बढ़त भी बना ली। पहला मैच इंग्लैंड ने जीता था, दूसरा मैच इंडिया ने जीता और ये तीसरा मैच भी इंडिया ने ही जीता। और आज इंग्लैंड की बॉलिंग में कोई भी पैनापन नहीं था, एक भी विकेट वो झटक नहीं पाए। इंग्लैंड की तरफ से जैक लीच ने चार ओवर में एक मेडन देते हुए पंद्रह रन दिए और कोई विकेट नहीं, और जॉय रूट ने तीन पॉइंट चार ओवर में पच्चीस रन देकर जीरो विकेट। दोस्तों, इस प्रकार आज का ये थर्ड टेस्ट मैच इंडिया ने दस विकेटों से अपने नाम कर लिया। दोस्तों दोस्तों ये था पूरे मैच का आज का वर्णन। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने सारे फ्रेंड्स रिलेटिव हर जगह इसे मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर करें ताकि उनको भी ये यूजफुल जानकारी मिल सके। और दोस्तों, कमेंट बॉक्स में आप हमें बताएं कि क्या इंग्लैंड की टीम इतनी बेकार है कि वो इतनी बुरी तरीके से ये मैच हार गई। और मैं ये भी नहीं कहूँगा कि इंडिया की टीम भी ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि बैटिंग के लिहाज से इंडिया की टीम जो सेकंड इनिंग्स में एक अच्छा स्कोर खड़ा कर सकती थी वो केवल 145 रनों पर ऑल आउट हो गई। आप हमें कमेंट बॉक्स में ये बताएं कि इंग्लैंड की टीम की तरफ से आप किस प्लेयर को मैच ऑफ द हीरो कहना चाहेंगे और किस प्लेयर को मैच ऑफ द जीरो कहेंगे, और ऐसे ही इंडिया की तरफ से किस प्लेयर को आप मैच ऑफ द हीरो और किस प्लेयर को मैच ऑफ द जीरो कहना चाहेंगे, आप हमें कमेंट सेशन में लिख के जरूर बताएं दोस्तों। और दोस्तों इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।